अगर क्यों मैं गए चल एब एक बार देको कल हमने देख accord कि अगर अगर जीरो रहे तो उस केस में पार्टिकल की मोशन देख ल्या है ऐक बैसे एक्वेशन तो यू इंटू-T निकाला थे सब देख यह था हमने प्लियर है वहां तक सभी को हाँ यह बताओ अगर जीरो है उस पार्टिकल का मोसन कैसा होगा यह हमने देख लिया था इक वेशन वगरा निकाल लिया था उसमें एक ही वेशन है ठीक है अब मैंने बता है कि तीन पार्ट है इसके एक हमें हमारा एक्षफ जीरो रह जब एक्सेलरेशन वेक्टर जो हो वो कॉंस्टेंट हो देखो एक्सेलरेशन वेक्टर की बात कर रहा हूं मैं कॉंस्टेंट यानि यह क्या बताएगा कि मैगनिट्यूड और डारेक्शन दोनों ही क्या होने चाहिए कॉंस्टेंट अगर एक्सेलरेशन वेक्टर कॉंस्ट होगा और नहीं उसका magnitude चेंज होगा ठीक है अब एक बाद देखते हैं इसमें दो पार्ट आएंगे एक केस में पहला जो पार्ट आएगा उसमें यह रहेगा हमारा कि जिस डारेक्शन में पार्टिकल की जैसे मालो यह हमने देखा कि एक पार्टिकल है यह टी वाश तुजी डिरो पर हमने माल लिया कि इसकी इनिशल विलॉसिटी किस के बराबर है यू के बराबर मैंने वटाया था टी वाश तुजी डिरो क्या होगा कि जिस समय हम इसका motion आवजर्व करना शुरू करेंगे और कि किसी भी टी टाइम पर किसी भी टी टाइम पर इसकी विलॉसिटी टी कितनी ओगई वी मैं नहीं यह बोला कि एक्सट्रेट आंग आपने को स्ट्रेट लाइन देखने हैं कभी ऐसा होगा कि एक ही डायरेक्षन में जाता रहे कभी कि आना शुरू कर देगा लेकिन देखना अपने को स्ट्रेट लाइन कि यह से कि एक बार एक रोड़ और एक बार एक बाहर एक्सिन सब्साइब में अगर विलासिती है तो एक्सिविरेशन भी इसी डायरेक्शन में होगा अप एक इसका मतलब पहले एक बार थोड़ा से समझ लो कि जैसे एक रिलेशन आपने पढ़ा होगा एफ इक्वास टू मास इंटू एक्सेलरेशन ठीक है यह 910 में थोड़ा बहुत पढ़ा होगा आपने तो जिस डायरेक्शन में पार्टिकल का एक्सेलरेशन होगा उसी डायरेक्श स्टू मास इंटू एक्सेलरेशन अगर देखे यह भी बाद में थोड़ा डिटेल में अपने अलम में आएगा लेकिन अभी थोड़ा साइक यूज देख लेते हैं इससे थोड़ा फील आएगा कि हायर कैसे विलॉसिटी बगरा में क्या चेंज होगा तो मैं बोल रहा हूं उस होनी चाही है या डिक्रीज होनी चाहिए या डिक्रीज होनी चाहिए यह बताओ मतलब case ऐसा है कि मालनों मैं इस डारेक्शन में move कर रहा हूँ और मुझे कोई पीछे से इसी डारेक्शन में force भी लगा रहा है मुझे इस डारेक्शन में कोई धक्का भी दे रहा है तो मेरी velocity क्या होगी? increase या decrease? increase होगी तो यहाँ पर जब acceleration parallel to V vector हो ठीक है? shift यानि विलासिटी अगर इंक्रीज हो रही है यानि उसका मागिज्ट इंक्रीज हो रहा है ठीक है डारेक्शन तो इसमें सेम रहने वाला तो वेलासिटी इंक्रीज हो रही यह तो साथ-साथ स्पीड भी क्या होगी है में इंक्रीज भी होग social यानि हम यह बोल सकते हैं कि final velocity जो होगी person की यानि वी एफ वेक्टर जो होगा वो greater than किस से होगा यानि वी initial vector यानि हम यहां से क्या लिख सकते हैं कि वी जो होगा वो greater than you होगा यानि आप अगर मालो अभी 10 meter per second से move कर रहे हो तो इस case में जब acceleration parallel है उस case में अगर 5 seconds, 7 seconds, 20 seconds कितने भी time के बाद अगर velocity देखें तो वो बढ़ी हुई velocity ही रहेगी अगर अभी 10 है तो उससे ज़्यादा ही रहेगी यही होगा velocity increase हो रहा है यानि वी greater than you के बराबर अब एक बात देखो आप इधर के direction में जा रहे हो और force भी इसी के direction में लग रहा है यानि acceleration भी इसी के direction में होगा तो particle का जो path होगा वो path कैसा होता है straight line path कैसा होगा straight line यह चीज़ ध्यान रखना अपना कि इस वाले case में कैसा होगा path straight line ठीक है क्या एक बात बताओ अगर मैं यह पूछू क्या यह particle फिर से थोड़ी दिर बाद lot के आएगा या नहीं आएगा मालो वो इस point A से चलना सुरू किया है अगर मालो थोड़ी दिर बाद अगर मैं देखो 10 second 50 second 100 second के बाद तो क्या यह lot के वापस आएगा क्या हाँ या ना नहीं आएगा क्यों क्यों क्योंकि यार इधर ही velocity भी है इधर भी force ही लग रहा है वो आराम से इसे direction में चलता जाएगा तो इस case में particle जो है वो कभी अपने original position original यानि एक तरह से initial position पे कभी वापस lot के नहीं आएगा यानि इस case में हम क्या लिख सकते हैं कि particle will never come back to its initial position अपने initial position पे यह कभी वापस नहीं आपाएगा और direction अगर initial position पे वापस नहीं आ रहा है पाथ अगर स्टेट लाइन है यानि अपना direction of motion भी कभी भी चेंज नहीं होगा तो यानि पाथ स्टेट लाइन है और साथ में direction will remain same direction जो होगा वो क्या रहेगा direction will remain same direction जो होगा जो भी particle के motion का जो direction होगा वो always क्या होगा same direction हमेशा जिस direction में उसने move करना शुरू किया उसी direction में continuously move करता जाएगा इसमें एक general confusion यह रहता है कि सर मान लो हमने इस direction को positive ले लिया इस direction को negative ले लिया ठीक है एक यहां पर थोड़ा से confusion आता है मान लो अगर मैंने एक case यह लिया कि particle जो है initially t equals 0 पे है वो इधर की तरफ जा रहा है और इस पे acceleration भी इसका इसी के direction में मैंने मान लिया इधर के direction में positive और इसके direction को ले लिया negative क्या एक बात बताओ जैसे कुछ बच्चों का यह कहना रहता है कि सर यह acceleration negative है या रिटार्डेशन होगा रिटार्डेशन का नाम अभी आपने सुना होगा थोड़ा बहुत कि जब velocity अपने डिक्रीज हो रही है एक बात बताओ इस case में velocity इस बात बात बीटेशन को पॉजिटिव लिया इस डारेक्षन को नेगेटिव पार्टिकल इधर की तरफ यू से जा रहा है एक्सेलेशन भी इधर के डायरेक्शन में पार्टिकल की velocity स्क्राइब कि जो आए रिखे जो पार्टिकल की जोगी वह इनक्रीज़ हो गी यान होगी कि या इलिए जोगी या की आप एंखे सो हुगा एक्सेलरेशन नेगेटियव हमेशा है योगा यह देखना है कि आदके जो है फ्यूटिक प्यूर एंटी परिलॉट बात यह होनी चाहिए, अगर यह velocity इधर की तरफ है, acceleration इधर की तरफ है, तो फिर से सोचो, आदमी इधर ही जा रहा है और उस पे force भी इसी direction में लग रहा है, तो उसकी velocity क्या होगी, increase होगी, वो तो negative, positive अपना क्या बताता है, direction बताता है, तो ऐसा मत सोचना कि अगर a negative है, तो decrease ही होगा, अगर velocity और acceleration, opposite direction में तो यह इस तरह का case आएगा, ना कि acceleration negative होने के case में ही हो जाएगा, ठीक है, यह अगर मालों यहाँ, यू भी negative होगा, यह भी negative, आदमी जा भी इधर ही रहा है, force भी इधर ही लग रहा है, तो उस case में क्या होगा, velocity हमारी increase ही होगी, clear यह वाला case ह हाँ है ना, यह वाला case clear हो गया सभी को, अब इसके बाद देखो, second case में कि मालों acceleration जो है, अगर वो velocity के anti-parallel है, जैसे वो case देखते हैं हम लोग, acceleration जो है, वो velocity के anti-parallel है, यह case हम लोग देख रहे हैं कि मालों case second part इसका case 2 का ही, कि acceleration जो है, वो anti-parallel है, यह देखो, arrow sign मैंने उपर एक नीचे की तरफ है, यानि acceleration वेक्टर जो है, वो velocity के anti-parallel है, यानि अब क्या होगा, यहां से particle मालो, यह अपने पास u से जा रहा है, t equals to 0 पे, इसके पास अगर वो जा इधर रहा है, acceleration इस direction में, पीछे के direction में, दिर बाद मैंने बोला कि t equals to किसी भी t time पे, velocity मैं क्या ले रहा हूँ, इसकी velocity इधर की तरफ ले लिया भी, कोई एक direction लेना है, अपने को ले लेते हैं, बाकि इसके बारे में आगे देखते जाएंगे कि क्या क्या direction हो सकता है, अगर एक बात देखो, acceleration, यानि यहां पे क्या हो रहा है, कि particle जा इधर की तरफ रहा है, लेकिन उस पे force पीछे के direction में लग रहा है, मतलब एक बात सोचो मैं इधर के direction में दोड रहा हूँ, और कोई force पीछे से लगा रहा है, क्या होगा, velocity धीरे-धीरे क्या होगी, decrease होगी, increase होगी, increase होगी, अगर मालों मैं इधर जा रह और एक तरह से इसका magnitude, decrease हो रहा है, यानि विलासिटी का जो magnitude होगा, वो भी speed कहलाएगा, speed भी क्या होगा, decrease, ठीक है, यानि हम यह बोल सकते हैं, कि final velocity जो होगा, ठीक है, वो less than किस से initial velocity से, final velocity will be less than initial velocity, ध्यान रखना, यह चीज जो रहेगा, वो यह तब तक रहेगा, जब त होनता जाएगा, decrease, इसके बाद एक और point पहले समझते हैं, उसके बाद इस पर आता है, यह अगर मालो धीरे-दीरे decrease होने लगा, तो क्या एक समय आएगा कि जब यह यहाँ पे इसकी velocity जीरो होगी, एक समय आएगा कि जब इसकी velocity क्या हो जाएगी, जीरो, हाँ या ना यह ब इसके बाद क्या होगा, जरा यह सोचो, मालो कि एक बार velocity जीरो होगी, उसके बाद क्या मैं वही रुका रहा हूँगा, या फिर पीछे के direction में मूव करना सुरू कर देंगा, यह हमने देख लिया, velocity decrease हो रही है, उसके बाद सोचो, यह धीरे-दीरे जीरो होगी, उसके बात कर रहा हूँ, उसके बाद क्या होगा, वह आदे पीछे आने लगेगा, या फिर वही रुका हुआ रहेगा, यह जरा सोचो, मैं इधर की तरफ दोड़ रहा हूँ, पीछे से कोई एक फोर्थ लगा रहा है, मैं दीरे-दीरे मेरी velocity decrease होगी, सही बात है, उसके बाद अगर यह acceleration continue रह रहा है, उसके बाद, मतलब यह जो acceleration, जो opposite direction में, ठीक है, यह जो acceleration होता है, इसी को हम लोग क्या बोल देते है, retardation, ध्यान रखना इसको, normally हम लोग negative लेंगे, लेकिन यह कब रहता है, retardation हम कब बोलेंगे, कि जब velocity और acceleration opposite direction में हो, यह हमारा क्या हो, कि a, retardation हमा हम उसको retardation बोलेंगे, ठीक है, अब एक बाद सोच, धीरे-धीरे velocity decrease हो करके zero हो गई, उसके बाद भी अगर यह force हो, जो acceleration है, यह पीछे के direction में जो लग रहा है, उसके कारणिक force ही लग रहा है, अगर वो continue रहा, तो वो पीछे के direction में आना सुरू हो जाएगा, otherwise वो वही तो यह होगा क्या, यहां से देखो, कि particle will stop for a moment, इस case में क्या होगा, particle will stop for a moment, किसी एक particular time के लिए, particle will stop for a moment, किसी एक particular time के लिए, particle रूखेगा, यानि उसकी velocity क्या होगी, stop for a moment का मतलब velocity उसकी zero होने लगी, sorry, zero हो गई, उसके बाद क्या होगा, then, particle will stop, particle क्या होगा, पीछे के direction में आना सुरू हो जाएगा, opposite direction में, then, particle will start to move, particle will start to move, in opposite direction, start to move in opposite direction, particle जो होगा, वो किस direction में, opposite direction में, move करना सुरू कर देगा, particle will start to move in opposite direction, अगर ये continue रहता है लगना, तो क्या particle अपने और initial position पर आएगा, हाँ है न, इस case में, क्या particle initial position पर आएगा, आएगा, उसके बाद क्या होगा, पहले यहां से गया, lot के initial position पर आएगा, अभी भी अगर लग रहा है, तो ये पीछे के direction में जाना सुरू हो जाएगा, clear, यहाँ पर क्या होगा, particle जाएगा, रुकेगा थोड़ देर के लिए वापस आना सुरू होगा, उसके बाद भी एगर continue रह रहा है, तो opposite direction में जाना सुरू हो जाएगा, clear हुआ यह चीज, हाँ है न, अब एक बात देखो, मैं यह बोल रहा हूँ कि जैसे, यह जो VF less than जो VF, एक और बात देखो, कि एक, जब क्वेस्टिन करोगा, यह आता है जिसे माशलों कर लोग आपको चला है रहा है तो ब्रेक अपलाई करते हैं तो ब्रेक अपलाई करने का मतलब क्या होता है, एक तरह का retardation ही आता है, जब ऐखेहर अगर कोई होता है, को इस ख़ाहित होता है, यह तौना है हाँ यह तूं जो का direction है वो opposite direction में हो जाता है velocity के opposite होता है जिस कारण से velocity decrease होनी सुरू हो जाती है अब एक general confusion यह आता है कि सर उसमें तो ऐसा होता नहीं कि हम लोग रुखते हैं उसके बाद पीछे के direction में फिर से वापस आना सुरू हो जाते हैं तो देखो मैंने यह चीज कब बोला था कि जो पीछे के direction में आना कब सुरू होगा कि जब अगर रुखने के बाद भी retardation opposite direction में रहे रुखने के बाद भी अगर वो opposite direction में यह acceleration लगता रहे तो उस case में वापस आना सुरू होगा और जैसे ही अगर गाड़ी रुख जाती है तो उस पीछे के direction में कोई भी force नहीं लगता है और कोई भी force नहीं लगता है यानि पीछे के direction में कोई acceleration नहीं लग रहा है और जब कोई acceleration नहीं लग रहा है इसी कारण से वो कार या बाइक जो है वो पीछे के direction में आना सुरू नहीं होता है क्लियर हुआ यह शीज क्या यह क्लियर हो गया सभी को हा यह न कि इस केस में ने जो बोला कि वापस दृता शूरु होगा लेकिन दूसरे केस में वापस नहीं आता हैокойका यहाँ जब कार यह वार् Первट है वो रुक जाता है उसके बाद उसके पीछे के डायरेक्षंन में फोर्स लगना बंद हो जाता है लेकिन इस केस में हम मान के चलते हैं कि acceleration जो है वो पीछे के डायरेक्षंन में जिसको हमें रिटार्डेशन का नाम दे वो continuously लग रहा है ठीक है तो अब एक बास सोचो जब तक वो t equals to 0 से जब तक वो रुकेगा नहीं वो हमारे लिए क्या होगा रिटार्डेशन यहां से देखो टीक्वल्स टू जीरो से ले करके टीक्वल्स टू जीरो से ले करके टीक्वल्स टू टी और यह कौन सा टाइम है वेन ऑबजेक्ट विल स्टॉप ऑबजेक्ट विल स्टॉप जब तक ऑबजेक्ट जो है रुकेगा उस समय तक यह हमारा जो जो हम बात कर रहा हैं वो retardation होगा है वो हमारा क्या होगा retardation इस case में particle की velocity इधर रहेगी और acceleration इधर की तरफ लेकिन after जो रहेगा after that time उस time के बाद देखो after that time क्या होगा तो particle के पास यह velocity भी इधर की तरफ रहेगी और acceleration भी इधर ही रहेगा यानि फिर से अब ये हमारा क्या बन जाएगा acceleration क्या बनेगा acceleration यहाँ पे आप चाहो तो V भी negative ले लो A भी negative ले लो ठीक है otherwise V positive A positive बाकी अपने को करना क्या रहेगा आगी question में मैं बताऊंगा कि जब भी आप one dimensional motion को deal करोगे तो किसी एक direction को positive और दूसरे को negative ले लो ठीक है throughout the motion हमें वही consider करके चलना है तो एक बात देखोए इसके बाद ये जो part होगा वो हमारा किस की तरह काम करेगा acceleration की तरह क्या ये clear हुआ यानि फिर से velocity इसके बाद increase ही होगी लेकिन opposite direction velocity इसके बाद क्या होगी increase होगी लेकिन किस direction में opposite direction में क्या ये दोनों बात clear हुआ क्या ये पूरा जैसे माल ये acceleration ये जो पीछे के direction में लग रहा है वो अगर continue रहा तो जब तक रूखेगा नहीं तब तक के लिए वो retardation की तरह काम करेगा उसके बाद acceleration की तरह clear हुआ ये क्या ये clear हो गया है चलो अब एक बाद देखो जब भी ये one dimensional motion डील करें तो एक ही sign convention अपने को लेना रहेगा चाहे आप कोई भी एक direction positive दूसरे को negative ले लो ठीक है अब इस वाले case में सर कैसा होगा ये तो acceleration यहां से अगर देखो माल इधर positive लिया हमने इधर की तरफ negative तो यहां से देखो वी कैसा आएगा positive acceleration कैसा negative इस वाले part के लिए क्या आएगा ये भी negative आएगा और वी कैसा आएगा negative ये भी कैसा नेगेटिव और वी भी कैसा आएगा negative नेगेटिव साहिर हमें क्या बताता है vector quantity है सिर्फ किस चीज़ को रिप्रेजेंट करेगा direction को क्या यहां तक clear हुआ सभी को हाँ ये पूरा motion समझाया है अपना जब एक case acceleration दोनों के ये parallel हो velocity के और एक बार anti parallel हो दोनों में पूरा-पूरा कैसे motion होगा वह clear हो अब इसके बाद हम लोग एक relation निकालते हैं जो equation of motion रहेगा जैसे इसमें तीन चार चीज़े आती है यह यू वी यह सारी चीज़े जो रहती है उन सब को हमने नाम दे रखा है यू हमारा क्या कहलाता है इनीशियल विलॉसिटी माल लोग केस हम लोग कंसिडर करते हैं एक्वेशन ओफ मोशन यहां से देखो माल लिया हमने एक ऑबजेक्ट जो है वह इस डारेक्शन में यू से जा रहा है यह कब की बात है टी को सुझ जीरो और यह जो है वी जो इसकी विलॉसिटी है टी को सु का टी पे एक्षेलरेशन कितना है ए ठीक है इसे ड Șमें लेते हम अब इस केस में यहां से देखो यह यू जो हता ही सको क्या बोलते है इनीश्यल vिलॉसिटी की कि वी को हम क्या बोलते है किसे पर टायमं टी की की समय कि विलॉसिटी यह वोलैंगे सी यह जो आता है यह हमारे लिए क्या कहलाता है एक्सेलरेशन जो कि इस वाले पार्ट में जो सेकेंड पार्ट हम लोग कंसेडर कर रहे हैं उस वाले पार्ट में एक्सेलरेशन हमारा क्या लेके चले हम लोग कॉंस्टेंट इसके बाद जो आएगा पहले पूरा इसका मोसन सीख उसके बाद हम लोग वाला पार्ट देखेंगे एह हमारे लिए क्या हो गया एक्स रिलेशन वी फाइनल विलासिटी यू इनीशियल विलासिटी ठीक है यह तो यह टाइम इंटरवल टी क्या होता है मारा टाइम इंटरवल जो भी जो equation of motion हम देखने जा रहे हैं basically इनी सब के बीच का एक relation होता है U, V, A, T इनी सब के बीच का एक relation तीन relation हमने निकाल रखे हैं ठीक है उननी को हम क्या बोलते है equation of motion यह T ध्यान रखना हमेशा वहाँ पर क्या रहेगा time interval जो भी तीन equation आएगे उसमें जो T आएगा वो हमे यहां से देखो कि मालो पार्टिकल, first equation of motion हम लोग देख रहे हैं कि पार्टिकल का acceleration क्या है यहां पर constant यह acceleration हम कैसा ले रहे हैं constant यहां से A equals to क्या लिखेंगे dv by dt क्या इसा लिख सकते हैं हाँ यह न एक लिखेंगे dv by dt अब यहां से देखो dv equals to मैं क्या लिख सकता हूँ a into dt क्या इसा लिख सकता हूँ dv equals to a dt के बराबर acceleration कैसा है constant यहां से अगर बात करें तो एक बात देखो जो यह केस हमने consider किया है t equals to zero पे particle की velocity कितनी limit कैसे put करते हैं तो इसका जो lower limit है t equals to zero वहां पे इसकी velocity यह किसी इन जनरल टाइम पे निकाल रहे हैं उस समय velocity वी के बराबर लिमिट कैसे put कर रहे हैं यह थोड़ा आप ज्यान से सीख लो जो जिस दो point पर हमें पता है जिस दो time पर हमें velocity के बारे हम पता होगा वह हम लेंगे टी को सुझी रो पे velocity यू पता है तो बस यह लिखा है जब टी जी रो तो velocity u, t equals to t, तो उस समय velocity किसके बराबर, v के, यहां से हम आगे बढ़े, तो v और limit कहां से कहां तक, तो u से v के तक, equals to, क्या आएगा, acceleration a constant है, t, और limit कहां से कहां तक, तो 0 से t तक, limit कहां से कहां तक, 0 से t तक, क्या लिखेंगे यहां पर, तो v minus u equals to a into, फिर से देखो, यह t minus 0, एक तरह से क्या है आपका, time interval है, भले यह आता किसके बराबर है, t के, लेकिन यह जो t minus 0 करोगे, तो आएगा क्या, time interval, मालो मैं 1 से 3 लिखता, तो अगर 1 से 3 लिखता, तो 3 minus 1, 2 second आता, तो यह हमारा basically क्या रहेगा यह, तो delta t रहेगा, यानि time interval की बात करेंगा हम लोग, जो भी यहाँ पर put करना, ध्यान रखना, आगे question में आप लोग डारेक्ट थोड़ा सा यह गलती कर सकते हो, कि डारेक्ट time ही put करो, लेकिन यहाँ ध्यान रखना है, यह हमेशा क्या आता है, time interval, तो यह क्या हैगा अपने पास, तो v बराबर, t minus 0 कितना, t, तो v बराबर, u प्लस कितना आजाएगा, a, t के बराबर, और फिर से मैं बोल रहा हूँ, यह t हमारा time interval है, और यही पहला equation, इसी क्या बोलते हैं, first equation of motion, v क्या, final velocity u क्या हो गया, initial velocity a, acceleration और t क्या हो गया, time interval, clear यहाँ तक, हाँ यह ना यह बताओ, चलो, next आप हम लोग देखना है, इसके बाद, कि from first equation, second equation of motion, अगर हम लोग डिराइव करें, from first equation of motion, from first equation of motion, first equation of motion से अगर देखें, तो उस case में हमारा क्या है, v बराबर, u plus 80, v बराबर क्या है, u plus 80, यही दिया हुआ है, क्या मैं v को यहाँ पर ऐसे लिख सकता हूँ, क्या, ds by dt, हाँ या ना यह बताओ, वी क्या अपना, किसे भी in general time, t की velocity है, v को मैं क्या लिख सकता हूँ, ds by dt, ds by dt equals to क्या हैगा, u plus 80, यहाँ से अपने पास, क्या लिख सकते हैं, ds equals to udt plus a t dt के बराबर, ds को क्या लिख सकते हैं, udt plus a t dt, क्या यह acceleration और initial velocity, दोनो constant, हाँ है ना, यह acceleration और initial velocity, दोनो constant, यह और भाई, यह दोनो constant है ना, किसी भी अगर मान लो टी को जीरो पे जो उसकी velocity होगी, तो वो तो constant ही होगी, भले चार हो, दस हो, बीस हो, किसी motion के लिए 50 हो, लेकिन उस complete motion के लिए तो initial तो पचास ही रहेगा, acceleration तो हम लो constant लेके ही चल रहे हैं, initial क्यों constant वही मैं बोल रहा हूँ कि माल लो अगर कोई एक motion हमने लिया, कि माल लो तुम जा रहे हो, टी को सुझ जीरो पे सपोर्ज दस मीटर पर सेकेंड से जा रहे हो, थोड़ी देर बाद तुम्हारी velocity जो भी V हो गई, तुम्हारे इस complete motion के लिए मैं पूछू ये एक बात बताओ, initial velocity कितनी, तो हमेशा 10 ही बोलोगे न, ऐसा थोड़ी थोड़ी दिर बाद वाली velocity उठाके बोल दोगे, 20 मिटर पर सेकेंड, आप तो हमेशा initial कितना बोलोगे, 10 ही बोलोगे, तो यू हमारा क्या होगा, constant, तो एक काम करते हैं, इसको integration sign से बाहर कर लेते हैं, ये क्या आएगा, तो अब एक बात देखो, फिर से limit कैसे put करते हैं, तो देखो या, T equals to 0 पे, वो चलना सुरू ही किया है, यू से, तो यानि कितनी दूर चला होगा, वो, जीरो, या, T equals to 0 ऐसे बोल सकते हो, कि उस समय हमने उसका motion observe करना सुरू किया, तो या, T equals to 0 पे, वो कुछ distance चला ही नहीं है, ये इदर की तरफ कितना आएगा, मान लो, S displacement है, S जो होता है, वो क्या है अपना, displacement है, बहले वो यहाँ पे distance के बराबर हो सकता है, जब अगर acceleration constant हो, यहाँ पे straight line path पे जाए, यह सब बता चुका हो मैं कि distance और displacement सब कब बराबर होगे, तो यह देखो कितना दूर चला हो, यहाँ से लेके जब T टाइम तक वो S दूर ही चला है, S displacement, इसको इसको इंटिग्रेट करेंगे, S, U, फिर यहाँ से कितना आएगा, T limit 0 से T, प्लस, A इंटू, T का इंटिग्रेशन, T square by 2, limit कहां से कहां तक, 0 से लेके T तक, फिर से देखो, यहाँ पे यह जो आ रहा है, Time or displacement, तो यहार, limit भी तो हम Time or displacement का यह पुट करेंगे, अगर मालो जैसे इस equation में हमारा क्या हां गया, यह इस equation में velocity और Time जो था, वो variable था, तो उसकी limit पुट करेंगे, यहाँ पे Time or displacement वो variable है, तो उसकी limit पुट करेंगे, तो यह कितना जाएगा, S equals to, UT plus half A, into कितना, T square, क्या यह equation clear हुआ सभी को, यह हमारा कहलाता है, second equation of motion, क्या clear हुआ हाँ यह न, second equation of motion, क्या clear हो गया सभी को, next अगर हम लोग देखते हैं, इसका third equation, third यहाँ से देखो, next अगर हम लोग देख रहे हैं, third equation of motion, यहाँ से देखें अगर, तो एक बाद देखो, acceleration A equals to, क्या होता है, acceleration A equals to, DV by DT, यह होता है, acceleration A equals to, DV by DT, यहाँ से A equals to, किसके बराबर, तो DV upon DT, into, अगर मैं ऐसे लिखू, DX by DX, तो किसी को कोई दिखकर दिसमें, one से multiply किया मैंने, DV by DT, into, कितना लिख दिया मैंने, DX upon DX, क्या यह clear हुआ, कुछ नहीं किया है, मैंने one से multiply कर दिया, बस, DV by DT into, DX upon DX, DV by DT into, DX by DX, यहाँ से देखो, A equals to, क्या लें लेता हूँ, मैं, DV, इसको इधर ले आता हूँ, इसको इधर कितना आएगा, DV by DX into, DX by DT, A equals to कितना, DV by DX into, कितना, DX by DT, तो finally हमें यह क्या मिलेगा, DX by DT क्या होगा, V, तो A equals to कितना आएगा, V DV by DX, आप यह relation भी ध्यान रखना, आगे चलके काफी काम आएगा, दो relation होगया अपने पास, A equals to V DV by DX, और A equals to DV by DT, यह जो equation, यह कब काम आएगा अपना, जब भी अगर मालू variable X relation वाले questions करेंगे, उस समय आपको यह सोचना प्रहेगा, कि कौन सा relation योज करें, V और X का relation दिया रहेगा, तो यह VT relation, तो उसके लिए यह वाला relation, ठीक है, अब यहाँ से देखो, A equals to क्या आगे अपने पास, V DV upon DX, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, V DV equals to A into DX के बराबर, हाँ यह ना, इसको ऐसे लिख सकता हूँ, V DV equals to A into DX, यहाँ से DX इदर भेजा, अब एक बाद देखो, फिर से acceleration constant है, क्या यह V constant है, क्या, acceleration तो constant है, पूरा काम ही है, अपन constant acceleration वाले पे कर रहे हैं, मैं पूछ रहा हूँ, क्या यह V constant है, जैसे वहाँ पर हमने यू constant लिया था, क्या वह V constant है या नहीं, हाँ या ना, यह बताओ, यह जो V है, वह constant है या नहीं है, यह किसी T time की velocity है, यह किसी अपना T time तक की velocity है, तो वह तो धीरे दीरे अपना time change होगा, तो velocity, sorry, change होगा, मालो आप move करना सुरू कर रहा हो, 10 से सुरू किया अपने move करना, धीरे धीरे बढ़ेगा, 15, 20, 50, जैसे जैसे time बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे velocity बढ़ती जाएगी, तो मैं बोलो, यार 10 सेकेंड, तो वह अलग time, या ऐसे देख लो, मालो मैं अपने पास V और X की बात हो रही है, तो देखो जरा, कि मैं बोल रहा हो कि जब S 0 है, तो उस समय velocity 10 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है भई, जब मैं बोलू X equals to 15, X relation constant है, velocity यहां पर increase ही हो रही इस direction में, या अगर opposite direction है, तो भी decrease ही होगा, बस change तो होगा भई, X equals to मैं बोलू 1 मीटर पर तो उसकी velocity कुछ और, X equals to 2 मीटर पर तो उसकी velocity कुछ और, X equals to 3 मीटर पर उसकी velocity कुछ और, तो जैसे-जैसे X change हो रहा है, क्या उसकी velocity भी change हो रही है, हाँ या ना ये बताओ, जैसे-जैसे X change हो रहा है, क्या उसकी velocity change, लेकिन ये अगर मैं बोलू, initial वाली क्या change होगी क्या, initial वाली change होगी क्या, initial वाली, नहीं होगी, मैं अगर बोलू, initial कितना था, तो इसलिए ये भी हमारा क्या है वैरियेबल तो अब एक बात देखो ये मान लिया हमने एक्स जब 0 है तो उस टाइम पे या उस डिस्प्लेस्मेंट पे विलोसिटी कितनी है जब एक्स जीरो उस समय डिस्प्लेस्मेंट कितना सरी विलोसिटी कितनी यू जब वो मोशन सुरू किया जब डिस्प्लेस्मेंट जीरो तो उस समय विलोसिटी यू माल लिया किसी इन जनरल टाइम पे जब डिस्प्लेस्मेंट एक्स है तो उस समय विलोसिटी कितनी वी यह S माल लेते हैं ठीक है यहां हमारा जो variable यहां माल लो कितनी दूरी पर है S जब उसका displacement S है उसकी velocity कितनी V चला इसको integrate करते हैं V square by 2 limit कहां से कहां तक U से V equals to A into X limit 0 से S finally हमें क्या मिलेगा V square minus U square equals to 2 into A into S क्या यह direct समझाया क्या लिखा मैंने हाँ या ना यह बताओ कि क्या हो गया कि तर यह दोबारा repeat कर दो कहां नहीं समझाया लक्स यह बताओ पहले तो यह हमने देखा acceleration का यह relation equals to V dv by dx उसके बाद डी एक्स इधर भेजा मैंने यहां से देखो V dv equals to a dx मैंने बोला acceleration constant लो भाई अगर acceleration constant है इसको integration sign से बाहर कर सकते हैं उसके बाद यह जो आया वी डी वी मैंने बोला कि जैसे जैसे एक्स चेंज हो रहा है यह डिस्प्लेस्मेंट चेंज हो रहा है वैसे वैसे यह velocity भी चेंज हो रहा है तो यह यह तो constant है नहीं फिर इसको भी integrate करना पड़ेगा यहां से वी डी डी वी का integration वी स्क्वाइर बाई टू लिमिट यू से भी ए एक्स जीरो से एस यह यह relation आएगा यह हमारा क्या होगा third equation of motion third equation of motion क्या यह clear हो गया सभी को हाँ यह ना क्या यह clear हुआ आप एस क्यों लिया limit पर तो कुछ तो लेना था मानलों तुम्हें एक्स लेना है ले लो भाई यहां डाइग्राम में मैंने एस लिया था तो वहां भी एस ले लिया कुछ तो लेना था x y z जो भी लेना चाहों ले सकते हो मैंने एस displacement so कर रहा है तो इसलिए वहां भी ले ल हम लोग जो रहेगा वह हमेशा ध्यान रखना कि तीनी एक्वेशन आफ मोसन काउंट करते हैं वह अपने फायदे के लिए कुछ रिलेशन अमने अलग से निकाल रखें ठीक है वह एक बार देख लेते हैं मालो इक्वेशन ओफ मोसन से देखें फ्रॉम सेकेंड एक्वेशन ओफ मोसन से अगर देखें तो देखो यार एस इकोल्स क्या होता है यू टी प्लस हाफ एटी इसका है यह होता है यह रिलेशन अब एक बार देखो माल लो मैंने पर्स्ट एक्वेशन हमें पता है V ब्राबर U प्लस A T यहां से U को क्या मैं लिखूंगा V माइनस एटी के ब्राबर हाई न यू एकोलस्टू क्या लिखते सकता हूं मैं V माइनस एटी के ब्राबर यह लिख सकता हूँ अब एक बाद देखो S equals to मैंने लिया U U की जगवा पे V minus A T into T plus half A T square यही आएगा अब एक बाद देखो V T minus A T square plus यह कितना आएगा half A T square V T minus कितना यह calculation चेक करवा सही है या नहीं V T minus कितना आएगा V T minus A T square plus half A T square यह clear हुआ हाँ तो वो तो सही तो आई गलत थोड़े लिख दूँगा यहां से देखो यह किसके बराबर तो V T minus कितना जाएगा यह किसके बराबर ऐसे देख लो 180 square common ले लो कितना 1 by 2 minus 1 के बराबर हाँ यह ना V T plus A T square into 1 by 2 minus 1 क्या ऐसा लिख सकते हैं हाँ यह ना V T plus A T square into 1 by 2 minus 1 हाँ कितना कुछ नहीं किया मैंने 80 square common ले लिया 1 by 2 minus 1 ले लिया तो अब एक बार देखो 1 by 2 minus 1 कितना minus 1 by 2 यह यह final हमें क्या मिलेगा तो V T minus half A T square V T minus कितना half A T square S equals to क्या है एक रिलेशन तो V T minus half A T square क्या यह clear हुआ यह रिलेशन हमने अपने फायदे के लिए निकाल रखा है कि माल लो जब velocity अगर final velocity दे रखा हो जैसे यह equation में हमें क्या पता होना चाहिए initial velocity पता होना चाहिए time और acceleration पता होना चाहिए तो मालो कभी initial की जग अगर final भी दिया हुआ है तो उस case में भी हम लोग यह डारेक्ट यह यूज कर सकते A equals to zero के लिए यूज कर लो कोई दिक्कत नहीं constant है acceleration अगर zero है तो वो भी यह constant ही है यूज करो वही आएगा S equals to V T जो भी सारी यह relation अगर acceleration constant है आप यूज कर सकते हो तो वी बरावर यू प्लस एटी यूज करना वह कर लो वी स्कार बरावर यू स्कार प्लस टू एस करना वह कर लो चलो अब नेक्स अब हम लोग देखते हैं यहां से एक average velocity के बारे में हम लोग देख लें एवरेज वेलोसिटी नेक्स हम लोग क्या देख रहे हैं आवरेज वेलोसिटी आवरेज वेलोसिटी वी आवरेज को कैसे निकालते हैं displacement अपॉन कितना displacement अपॉन टाइम टेकन यही होता है हां कि न यह बताओ displacement अपॉन कितना टाइम टेकन वी वराबर क्या होगा displacement अपॉन कितना टाइम टेकन अब एक बार देखो displacement हमारा कितना एस टाइम टेकन कितना टी एस और टी मैंने यहां से लेके यहां तक के लिए लिए एक्सलरेशन कॉंस्टेंट है यहीं कंडिशन के लिए हम लोग निकाल रहें कि वी एक्वरेज विलासिटी टोटल डिस्प्लेस्मेंट एस टोटल टाइम टी एस को मैं क्या यह चीज़ लिख सकता हूं कि यूटी प्लस हाफ एटी स्कॉएर एस इकवल्स टू क्या मैं लिख स displacement कितना s time कितना t displacement s upon time t s equals to मैंने second equation से लिख दिया ut plus half a t square क्या यह clear हुआ सभी को हाँ यह ना फटाफट बोलो s equals to ut plus half a t square अब एक बाद देखो यहां से t से t cancel out हो जाएगा बचे का कितना u plus one by two into a t यही हमारा क्या होगा average velocity अब एक बाद देखो मैं अगर यहां से first equation of motion से अगर देखो 80 की value क्या put कर सकते हैं a t अगर हम यहां से देखे तो from first equation of motion थोड़ा इदर आते हैं from first equation of motion हम क्या लिख सकते हैं from first equation of motion first equation of motion से हम यह वी बराबर u plus a t है अब एक बाद देखो क्या a t equals to मैं ऐसे लिख सकता हूं v minus u 80 equals to v minus u वहां से देखो v average equals to किसके बराबर u plus कितना हो जाएगा 80 की जगह पे put कर दो v minus u by 2 बस यही हो जाएगा और क्या कुछ बचा तो नहीं 80 equals to v minus यहां से क्या जाएगा यू प्लस v by 2 के बराबर यह हो जाएगी हमारी average velocity द्यान रखना एक relation आप यह भी यूज कर लेना average velocity के लिए लेकिन यह तब होगा जब हमारा एक्स रिलेशन क्या हो constant क्या clear हुआ यह चीज हां कि न है क्या यह क्लियर हुआ कि अगर एक आखरी रिलेशन और यूज करते हैं उसके बाद इन सबका वेक्टर फॉर्म देखेंगे में लोग कि यहां से अगर देखें कि यह हम लोग देखते हैं नेक्स अगर पूछा जाए कितने होते तो छे मत बोल देना तीनी होता है यह हमने अपने से निकाल रखा है कुछ रिलेशन जो कि हमारे लिए यूजफूल है थोड़े ठीक है अब एक बात देखो अभी तक हम लोग क्या चाहते थे कि टी टाइम इंटरवल में कितनादी एडिस्प्लेस्मेंट हुआ य toughomb इंटर इंटरवल में कितनी के बाद विलासिटी कया होगी यह सब निकालन निकाल हमने अब हम यह निकालना चाहते है которое Doseng depends दीकितना होगा धृर्ड संगQu fram ऐसे टाइम में कितना चलेगा वो हम लोग देखना चाहते हैं तो अभी एक बार देखो थर्ड फोर सिक्स मतलब यह कैसे निकालोगे आप पहले एक तो नॉर्मल हम लोग वैलू लेके देखते हैं जैसे मालो एक आदमी यह टी कोस्टू जीरो से चलना सुरू किया ठीक है मैं है बोलो पांच सेकेंड में कितना चला तो यह बोलोगे सरफांच सेकेंड यह टी प्लस हाफ है पर एक झाड़ पीजगा प्याव पुट करोंकि शिदह वैलू आएगा वह बतादोगे कि चलना है चल वो constant acceleration से रहा है लेकिन अगर मैं बोलू fifth second में कितना चला लेकिन अगर मैं यह बोलू कि fifth second में कितना चला तो के यह दोनोंचीश सेम या अलग पांच second में कितना चला और fifth second में कितना चला दोनों सेम या डिफरेंट दोनों सेम या डिफरेंट अलग होगा पांच सेकेंड में कितना चला और फिफ्ट सेकेंड में कितना चला दोनों चीज़े अलग हैं तो फिफ्ट सेकेंड में अगर डिस्प्लेस्मेंट निकालू तो मैं कैसे निकालूंगा कि पांच से से चार सेकेंड का डिस्प्लेस्मेंट सब्ट्रैक्ट कर दूंगा हां कि न हमारा जो तरीका रहेगा कैसे फिफ्ट सेकेंड का डिस्प्लेस्मेंट तो कैसे निकालेंगे कि पांच सेकेंड का डिस्प्लेस्मेंट निकालो माइनस चार सेकेंड का डिस्प्लेस्मेंट सब्ट् देखो तो यही काम हम लोग करने वाले हैं, कि अगर मालो हमसे यह बोला जाए कि Nth Second का displacement बताओ, हमसे क्या बोला जाएगा? कि Nth Second में displacement बताओ, तो मैं क्या करूँगा? कि N Second का displacement निकालूँगा? उसमें से N-1 सेकेंड का डिस्प्लेस्मेंट सब्ट्रेक्ट करूंगा हाँ यह ना यह बताओ यह हमें क्या बताएगा डिस्प्लेस्मेंट इन एंथ सेकेंड पार्टिकल जो है वह एंथ सेकेंड में कितना चला वह हम लोग को निकालने के लिए क्या करें हम लो तो एंथ सेकेंड का एंड माइनस वन सेकंड का डिस्प्लेस्मेंट क्लियर हुआ यह चीज हाँ है न पहले यह बताओ इसके बाद तो बस कैल्कुलेसन यह समझ आना जरूरी है तो आओ एसेन की वैलो निकाल लेंगो यह एंध है यह एन्थ है यह टाइम इंटर्वल है यह परिटिक्लर एक फिफ्ट सेकंड़ सिक्थ सेकंड कुछ ऐसा टाइम है एसू क्या लिखेंगे सारी चिदिए यही है तो य्ू टी फुलस हाफ अठीड स्कॉरर स्काल विट फ्लस हाफ n-1 क्या आएगा तो u into n-1 plus 1 by 2 into a into n-1 का स्क्वाइर क्या यह दोनों लाइन जो लिखे मैंने समझ आया आपको हाँ या ना हमने तरीका देख लिया कि कैसे निकालेंगे मैंने उसके बाद यह दोनों लाइन ने लिखी क्या क्लियर हुआ इक बार n पूट किया एक बार n-1 अब क्या करना है दोनों को सब्ट्रेक्ट कर दो चलो वाई s nth इक्वल्स तू क्या लिखोगे s nth इक्वल्स टू s n-1 सब्ट्रेक्ट करो कितना आएगा तो यह वैलू पूट करो तो u n प्लस हाफ a n स्क्वाइर माइनस यह कितना आएगा इसको पहले पूरा ब्रैकेट के अंदर रखते हैं यह इंटू n-1 प्लस हाफ a इंटू n-1 का होल स्क्वाइर एक बार थोड़ा ध्यान से देखना है आप थोड़ा से ज्यादर क्यालकुलेशन है देखते जाना जहां पर नहीं समझा है बताना मैं क्या कर रहा हूं यू एन प्लस हाफ एन स्क्वाइर इसको ऐसे लिख रहा हूं मैनस इसको मल्टिप्लाइ करते हैं जो भी ब्राकट है उसको ओपन करते हैं यो इन इंटू एन माइनस यू प्लस अब एक बात देखो ए इंटू कितना आएगा एन माइनस और स्कॉयर पर ब्रेक एलाउट हो जाएगा un plus half an square अब इसाब माईनस n सो मल्टिप्लाइ करते जाते un plus u minus one by two an square ये plus one by two यानि ये किसके वराबर one by two into a into two and और minus one by two a क्या ये clear होगा बस कुछ नहीं किया मैंने एक तो यह माइनस बीके होले स्कॉयर पर इसको यह ऊपन कर दिया और उसके बाद माइनस साइं से एकस्पैंड कर दिया यहां से देखो इससे यह कैंसल आउट हो जाएगा बचा क्या यू और इसके बाद क्या बचा तो मैं इसमें से वन बाइटू एंदोनों में से common ले सकता हूं इन दोनों में से मैं क्या common ले लो one by two a plus one by two a into कितना two and minus one के बराबर यह हमारा क्या होगा displacement in nth second displacement in nth second क्या आगा you plus a by two into two and minus one क्या यह समझाया आपको आया ना कि क्लियर हुआ कि अब एक बाद देखो यहां पर हमने यह जो पांचे रिलेशन देखे ना इन सब को थोड़ा वेक्टर के फॉर्म में भी देख लेते हैं ठीक है दियान रखना यह जो भी सारे चीजए अपनी कैसे मेरे से ठीक है थीच अवेक्टर था परके देखेता हैं कि क्या आएगा अपनी पास सारी ईक्वेशन जो भी हमने अभी तक देखे उन सबको लिख लेते हैं वैक्टर पॉर्मै कि एक बादर कभी-कभी ऐसा होता जैसे कोई भी जो अब्जेक्टिव रहेगा उसमें यह दो तीन शेटिंगा गलत लिख देंगे शह लिख देंगे बॉलेंगे कौन सा एक्स्प्रेसन वैक्टर फॉर्म में गलत है या तो देखो इक्वेसन आफ मोसन जो भी हमने है तो ही जो पूरे स्टेmber निकाल देखा रोषब हो गवेट्र फॉर्म लिक्ते हैं तीक है पेहला सक्ष्च यू प्लस टी यह वेक्टर यह वेक्तर है में आए गाए इते स्कॉर्फ एक्टर प्लस ए वत्र इंटू ती पहला कि सेकेंड एक्टर यह हमने क्या लिखा था एक्वाज टू उटी प्लस हाफ एटी स्कॉयर यह हाए था अब एक वाद देखो एक यह हमारा क्या अपना टाइम है एस वेक्टर इक्टर प्लस वन बैट टू ए इन्टु एट्रण एंटु कितना टी एसक्वाइर ये हमारे सिंपली क्या है स्कॉंस्ट्ट निए देख रख रख है एक से एक व्याइक्टर को मल्टिप्लाइ कर सकते हैं थार्ड एक्वेशन अब यह वाला थोर्ड एक्वेशन देखो कि a dot a जो होता है वो किसके बराबर a square के याद है आपको a dot a square के बराबर याद है आपको यह चीज कि a dot product में पढ़ाया था vector a dot vector a equals to a square तो देखो भई यहां पर क्या लिखोंगे v vector dot v vector equals to क्या लिखोंगे यू वेक्टर डॉट यू वेक्टर प्लस टू इंटू ए वेक्टर डॉट एस वेक्टर यह बेटर ध्यान रखना displacement है distance नहीं है भले यह अलग बात है जब स्ट्रेट लाइन पर जाए direction चेंज नहीं हो दोनों बराबर हो जाए आराम से आंसर आजाएगा लेकिन यह हमारा है क्या displacement को यह मत कन्फ्यूज हो जाना कि सरा आपने distance के ऊपर क्यों एरो लगा रखा है क्लियर है चलो यहां से देखते हैं यह तो अपना स्ट्रेट स्क्राइब स्ट्रेट इस और सब्सक्राइब एक्वेक्टर फोर्म हॉल्स यह समझ पूछना कुछ ऐसा एसा नहीं की आपको यह याद करने की पड़े इसमें कुछ यान करना थोड़ी बहुत समझ चाहिए समझ रहेगी तो यह जबरदस्ति रटने के जरूरत नहीं रहेगे कभी कभी आ जाता है सा क्वेस्टन इसलिए यह भी देख लेते हैं सिक्स्थ पार्ट यह हमने देखा सा यह बताओ किसी को किसी वाले पार्ट में कोई दिक्कत कि कौन सा एक्वेस्टन वेक्टर फॉर में कैसे यह बागी तो सब सिंपल था यही बस एक थोड़ा लग था यह कुछ लोगों को प्रवलम आता है कि कौन सा एक्वेशन अपलाई करें वह समझ नहीं आता है देखो वैसे नाइन क्लास में यह सब चीज़ी हम लोग कर चुके हैं लेकिन फिर भी चलो मालो किसी ने अगर नहीं किया हो तो उसके लिए भी मैं बता रहा हूं कि सबसे पहले आपको क्या करना है अगर आपने जीवन में अगर कभी ऐसा क्वेशन नहीं भी किया हो कभी अग कदरी आपको जब भी अगर पहले सवाल आए ना सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो भी गीवन डेटा है वो लिख लिया करो सवाल विल्कुल ध्यान से पढ़ना अब ठीक है देखो अब असली जैस आने वाले आप सही अब सुरू हो जाएंगे ठीक है मैं पहले तो आप आदत डाले ना क्वेस्टन सो पहले ढंक से पढ़ने का उसके डाइग्राम जरूर बनाने लिए पिजिक्स में आप बीना डाइग्राम सवाल करने कोसिस मत करना अब इसे आदत बना लोगे फिर थोड़ा आगे चलके हेल्प मिले और करना क्या है जो भी आप इसमें जो भी देटा दिया हो और जो निकालना हो वो आप लिख लेना सबसे पहले ठीक है अगर आइडिया आ रहा है कि हाँ यार कौन सा एक्वेशन अपलाई कर रहे हैं वो अगर डारेक्ट क्लिक कर रहा है तो तो अच्छी बात है नहीं कर रहा है ना उसके लिए आप क्या करना कि तीन बता रही है मैं पहले उसका उपाया बता दे रहा हूं तो जो भी प्रैक्टिस करने इमानदारी से बैठ करके इस तरह से प्रोसेड करना दिक्कत नहीं आएगी तो तीनों एक्वेशन आप पहले ऐसे लिख देना सामने फिर देख लेना कि क्या क्या दे रखा और हमें निक करना है तीनों एक्वेशन सामने लिख लो उसमें देख लो कि जैसे मालहों गर किसी में हमने हमें अगर वी दिया हो यू दिया हो और एडिया और S पूछ रखा हो तो क्या करो गया बोलो गया वी यू ए दिया हुआ है ठीक है एस पूछ रहा है इसमें तो है नहीं छोड़ दो S निकालना U T दे नहीं रखा तो ये भी छोड़ दो V U A दे रखा S निकालो बस थर्ड एक्वेशन अप्लाई कर देना तो यह आप equation question देख करके data देखो क्या क्या दे रखाए तभी आइडिया आएगा ठीक है दूसरी बात किसी एक डाइरेक्सण को हमें पॉज इघख़ डूसरे डाइरेक्सणको नेगटीव डिसाइट पहले कर ले लहा है एक डाइरेक्सण को पॉजट्व पॉजट्व आप फ्री हो चाये तो आप राइट साइड को पॉजटिभ लेलो लेuffSP şanto नेगटिऻ या लेफ को जो जिस डायरेक्शन में आप उस साइन के साथ पुट करो अपने आप वैलू साइन के साथ आएगी ठीक है अब एक बाद देखो बिल्कुल पहले आसान सवाल हम लोग कर रहे हैं यहां पर एक आज आसान सवाल करेंगे फिर थोड़ा सही करेंगे उसके बाद थोड़े बहु जो क्वेस्टन है कि कौन सा एक्वेस्टन अपलाई करें वह हमारा पार्ट खतम हो जाएगा मालो यहां पर मैं बोल रहा हूं कि पार्टिकल की जो विल्कुल इसलिए ता कि आप एक्वेशन आप्लाई करने सीख जाओ पहला पार्ट देखो फटाफट विलासिटी निकालो ती इकवर स्टू फरी सेगेंड पड़ाउसिटी बेसिख सवाल सायो होगी ती कोई सब्लका करें देखो कॉनिए क्विख सरी पूर जाओ तो लिक सकता हो यहां मैं भी लिख देता हूं ता कि आपको लगे यहां और कैसे सोचे वी स्कॉर ब्राबर यू स्कॉर प्लस देखो देख यह रखा है पहला सवाल यू दे रखा है दस मिटर मालो भाई इधर की तरफ पॉजेटिव इधर की तरफ नेगेटिव यू कितना एक्सलेरेशन इधर वी ब्राबर यू प्लस एटी टैन प्लस टू इंटू थ्री कितना जाएगा 16 मीटर पर सेकंड ठीक है वह फटाफट चलो अगला सवाल सेकंड पार्ट डिस्प्लेस्मेंट क्या होगा टी कोस्टू टू सेकंड के बाद पार्टिकल का डिस्प्लेस्मेंट बताओ टी सेकंड के बाद पार्टिकल का डिस्प्लेस्मेंट ओ भाई देखो यहां थी सेकंड एक्विशन फटाफट अप्लाइब करो एसी कोस्टू यू टी प्लस हाफ एटी इसक्वार यू कितना दस टाइम दो वन बाइटू एक्सलेरेशन दो टाइम कितना दो का स्कॉर यह कितन पुरित कहां गलती किती समय अच्छे टी तो और क्या लिया था तुमने है ऐसे मत करो यार चलो फटाबट दूसरा थार्ड एक्विशन यह अपना थार्ड पार्ट करो इसका टी क्वेल्स टू क्या होगा जब वेलासिटी वेन वी क्वेल्स टू कितना हो जाए देदू मैं सिक्स्टी मीटर पर सेकेंड चलो फटाबट करो टी क्वेल्स टू क्या होगा जब वेलासिटी सिक्स्टी मीटर पर सेकेंड देखो यह सब जो डारेक्ट अप्लाइट अप्लिकेशन वाले हो आज ही एक ही सवाल में मैंने अप्टा रहा हूं उनको कि क्या होगा जब विलॉसिटी कि 60 मीटर पर सेकेंड हो एक बाद चार कोई नहीं ज्यादा काम है नहीं तो देख लो फटा पट यहां से देखो वी ब्राबर यू प्लस से अप्लाई कर लेना वी कोस्टी यू कितना दस टाइम कितना सरी एक्सलेरेशन दो टाइम निकालना है फिफ्टी बाइटू कितना जाएगा ट्वेंटी फाइव सेकेंड ठीक है अब तो वीडियो मिली जाएगा देख लेना दो एक दो सवाल घर के लिए लिख लो डीपार् प्लेस्मेंट क्या होगा इन थार्ड सेकेंड ठीक है उसके बाद एवरेज विलॉसिटी क्या होगी वी एवरेज क्या होगा वी एवरेज क्या होगा टी इक्वल्स टू थ्री सेकेंड में यह दोनों निकाल लेना आप यह दोनों आप कैल्कुलेट कर लेना ठीक है झाल झाल